फिल्म इंडिस्ट्री में एक्टिंग की वज़े से अपनी एक अलग पहचान बना चुके अनुपम खेर आज अपना 63 वान जन्म दिन मना रहे हैं अनुपम का जन्म आज के दिन साल 1955 को शिमला में हुआ था उनके पिता एक क्लर्क थे अनुपम शिमला के DAV स्कूल से पढ़ाई कर रहे थे और इसी दोरान उनका इंट्रस्ट एक्टिंग की ओर इस कदर बढ़ा की उन्हें मुंबई आने से कोई नहीं रोक पाया अनुपम खेर ने अपने जीवन के 31 साल बलिवूड इंडिस्ट्री को दिये हैं उन्होंने करीबं 500 फिल्मों में काम किया है उन्होंने हिंदी के साथ साथ अन्य भाषाओं की फिल्मों में भी काम किया है उन्होंने अपने फिल्मी करियर में विलेन, सीरियस एक्टर, हीरो और कॉमेडियन जैसे सभी तरह के रोल अदा किये हैं अनुपमखेर को हिंदी सिनिमा में अपने बेहतरीन कारे के लिए भारत सरकार की ओर से पदमश्री भी दिया जा चुका है उन्होंने अपने फिल्मी करियर में कई सुपर हिट फिल्मों में काम किया है सफलता किसी को आसानी से नहीं मिलती है ऐसा ही कुछ अनुपमखेर के साथ भी हुआ था अपने शुरुवाती दिनों में उनके पास खाने तक के पैसे नहीं हुआ करते थे और उन्हें प्लेट फॉम की बेच पर सोना पड़ता था लेकिन उनकी कड़ी मेहनत से उन्होंने आज अपना नाम पॉलिवुड के सकल अभी नेताओं में दर्ज करवाया है आपको बताते चले की अनुपम खेर की पहली शादी मधु मालिकता से हुई थी लेकिन आपसी समझ और विवादों के कारण दोनों का रिष्टा ज्यादा समय तक नहीं चला और दोनों ने तलाक लेने का फैसला ले लिया इसके बाद उन्होंने साल 1980 में अनुपम ने किरण खेर से दूसरी शादी की थी अनुपम खेर का एक साव तेला बेटा भी है किरण की पहली शादी गौतम बेरी के साथ हुई थी जिनसे उन्हें एक बेटा है सिंक अदर खेर उन्होंने अपने करियर की शुरुआतनातक सिकी थी नैशनल स्कूल ओफ ड्रामा में अनुपम काई पलिक का हिस्सा रह चुके हैं इसके बाद उन्होंने साल 1982 में रिलीज हुई फिल्म आगमन से अपने फिल्मी करियर की शुरुआत की थी इसके बाद फिल्म साराश ने उन्हें फिल्मी जगत में पहचान दिलाई थी इस फिल्म में उन्होंने एक ऐसी रेटायर्ड आदमी का किरदार निभाया था जिसने एक प्लेन क्राश में अपने बेटे को खो दिया है जिस समय अनुपम खेर ने इस किरदार को निभाया था उस समय उनकी उमल 28 साल थी